अगला प्रश्न आया, इंदौर के किसी कॉलेज के छात्र हैं। वो कह रहे हैं, हमारे कॉलेज के वर्तमान में एक शिक्षक हैं जो आज से कुछ साल पहले आपकी संस्था में काम किया करते थे। वो प्रमाण के तौर पे आपके साथ खींची हुई कुछ तस्वीर वगैरह भी दिखाते हैं और वो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अपनी क्लासेस में हम लोगों को ज्ञान सुनाते हैं। पर मैं आपको भी सुनता हूँ तो मुझे आपकी और उनकी बात में कोई समानता दिखाई नहीं देती। लेकिन चूँकि वो आपकी संस्था में कुछ दिनों तक काम कर चुके हैं, इसलिए सम्मान के नाते मैं उनसे कोई तर्क नहीं करता, उनकी कोई बात नहीं काटता। देखो, इतना आसान नहीं होता है मन को साफ कर लेना, चेतना को एक ऊंचा स्थान दे देना कि मेरे पास या किसी और के पास साल, दो साल, चार साल रह करके तुम्हारे मन की बड़ी गहरी शुद्धि हो जाए। हम्म? तो पहली बात तो ये कि दो चार साल में शुद्धि हो नहीं सकती। दूसरी बात, जिसको शुद्धि में बहुत रुचि होती ही वो यहाँ टिका होता ना, यहाँ से छोड़कर भागा क्यों होता या भगाया गया क्यों होता, जो भी बात है। तो ये सोचना कि संस्था का कोई पूर्व सदस्य है या मेरा कोई पुराना छात्र है, उसमें तुम मेरा ही प्रतिबिंब पाओगे या उसे तुम मेरे प्रतिनिधि की तरह देखोगे, ये उचित नहीं है। और अगर तुम इस तरह की कोई बात सोच रहे हो, किसी व्यक्ति को तुम सिर्फ इस नाते स्वीकृति या सम्मान दे रहे हो क्योंकि वो अतीत में कभी मेरे साथ रहा था, तो फिर ये तुम्हारी अपनी जिम्मेदारी है। इसमें मेरा फिर कोई किरदार या उत्तरदायित्व तो नहीं है।
किसी व्यक्ति के प्रति मेरी ज़िम्मेदारी, वो भी सीमित ज़िम्मेदारी, सिर्फ़ तब तक है जब तक वो व्यक्ति संस्था में है। संस्था से निकलने के बाद वो क्या कर रहा है, क्या कह रहा है, मैं इस विषय में न तो बहुत जानकारी रखता हूँ, न नियंत्रण रखता हूँ, न जवाबदेही रख सकता हूँ। और तुम्हें भी इसी तरह से ये बात साफ समझनी चाहिए कि कुछ साल पहले की बात कुछ साल पहले की बात है। हम जो काम कर रहे हैं उसमें दिन प्रतिदिन हम नई ज़मीन तैयार कर रहे हैं, नए आसमानों पर आगे बढ़ रहे हैं, नई बातें समझ रहे हैं और नई चुनौतियों का सामना करते हुए नई कुर्बानियाँ दे रहे हैं। निश्चित रूप से कोई रहा होगा ऐसा जो इन नई चुनौतियों और नई कुर्बानियों के लिए तैयार नहीं रहा होगा। लोगों के भाई अपने व्यक्तिगत जीवन होते हैं, लोगों की अपनी वरीयताएँ होती हैं, अपनी विवशताएँ होती हैं। मुझे मुझे सहानुभूति है उनके साथ। तो इस नाते उनको संस्था को छोड़ना इत्यादि पड़ता है। पर जो भी बात है, बात यह है कि वो व्यक्ति एक बिंदु के आगे हमसे कंधे से कंधा और कदम से कदम मिलाकर नहीं चल पाया ना। नहीं चल पाया तो अब मेरा सारा ध्यान उन पर है जो साथ चल रहे हैं। मेरा ध्यान उन पर है जो अभी भी सुनना, सीखना, समझना चाहते हैं और सुनी, सीखी, समझी बात को दुनिया में आगे तक पहुंचाना चाहते हैं। ठीक है? ये जो तुमने अभी लक्षण बताए कि वहाँ काम करते हैं और मुझसे अपने पुराने परिचय की बात बता करके अपने आप को ज्ञानी वगैरह जताते हैं, ये लक्षण मुझे कुछ शुभ नहीं लग रहे हैं। ठीक है? अक्सर ये होता है, देखो कि जो लोग यहाँ से निकले हैं वो तो निकलने की लज्जा के मारे मेरे सामने कभी पड़ते नहीं। बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो संस्था छोड़ करके गए हैं और उसके बाद भी उनमें इतना साहस है कि मुझसे संपर्क रख सकें, क्योंकि देखो संस्था एक चुनौती की तरह है। संस्था छोड़ने का मतलब होता है कि तुमने उस चुनौती के आगे घुटने टेक दिए, हार मान ली, तुम अपनी नज़रों में गिर तो जाते ही हो। समझ रहे हो बात को? अपनी नज़रों में गिर भी जाते हो और ये स्वीकार भी नहीं करना पड़ा चाहते कि तुम्हारी ही गलती, तुम्हारी ही कमज़ोरी थी और तुम्हारा ही निर्णय था जिसके कारण तुम संस्था में आज नहीं हो। तो फिर कई ऐसे भी होते हैं जो संस्था के प्रति दोष दृष्टि रखने लग जाते हैं। वो कहते हैं कि साहब हम तो बहुत अच्छे आदमी थे, लेकिन ऐसी हालत आ गई तो हमें निकलना पड़ा, या कि संस्था में ही ऐसी खराबी थी कि हमें बाहर आना पड़ा। तो फिर आमतौर पे ऐसे लोगों का मुझसे तो कोई संपर्क या संबंध रह नहीं जाता। रोचक बात यह है कि मुझसे संपर्क संबंध नहीं है, लेकिन मेरा नाम ले करके और मेरी फ़ोटो दिखा करके इंदौर में धौंस चलाई जा रही है। ये बात कुछ ठीक नहीं लगती है। अगर इन सज्जन को वाकई सम्मान होता मेरे प्रति, कद्र करते ये मेरी, तो सबसे पहले ये मुझसे सीधे संपर्क में रहते ना। बोलो, देखो, रोज सैकड़ों में लोगों के कमेंट आते हैं, प्रार्थनाएं आती हैं कि क्या हम आचार्य जी से थोड़ी देर के लिए मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं। हुँ? लोग आतुर रहते हैं कि आएँ बात करें। मैं इस बारे में बहुत विनम्रता से बोल रहा हूँ, ये मैं इसलिए नहीं बोल रहा कि मुझे अपना कुछ आपको वज़न बढ़ा के दिखाना है। तो एक तरफ तो वो लोग हैं जो थोड़ा सा समय पाने के लिए आतुर हैं, और दूसरी तरफ वो व्यक्ति है जिसको पूरा पूरा समय मिलने का अवसर था और वो उस अवसर को छोड़कर चला गया है, छोड़कर चला भी गया है और अब आगे बातचीत भी नहीं कर रहा, मुंह भी नहीं दिखा रहा, कोई संबंध भी नहीं रख रहा है। तो ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से बहुत सत्यनिष्ठ तो नहीं है ना। कम से कम वो मेरे प्रति तो कोई निष्ठा नहीं रखता ना। अब मेरे प्रति निष्ठा भी नहीं रख ले, लेकिन मेरा नाम ले करके वहाँ पर अपना प्रभाव क्षेत्र विस्तृत कर रहे हो, ये बात तो नैतिक भी नहीं है। तो तुम अगर मुझे सुनते हो सीधे तो मुझे ही सुन लो, मैंने कोई प्रतिनिधि इंदौर नहीं भेज रखा। मुझे अगर प्रतिनिधि नियुक्त करने होते तो वो काम करने का बिल्कुल एक दूसरा तरीका होता। अभी तो मेरा एक ही प्रतिनिधि है, ये चैनल। सीधे सीधे बात सुन लो, किसी मध्यस्थ की कोई विशेष आवश्यकता है नहीं। और जब तक सजीव सामने हूँ तो मैं खुद ही चाह रहा हूँ कि तुमसे आमने सामने की ही बात हो। जब सजीव नहीं रहूँगा तब कि तब देखी जाएगी। तब के लिए भी किताबें हैं, वीडियोस हैं, सारा प्रबंध करा ही जा रहा है। सतर्क रहो।